स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल diploma classes में। तो आज के इस video में हम sbte bihar semester 6 का एक कॉमन पेपर management है, तो उसी का previous year question और answer को बताने वाले हैं। तो अगर आप लोग भी sbte bihar 6th semester के स्टूडेंट हैं, चाहे आपका ब्रांच कोई भी क्यों ना हो, तो आज का video आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए आपको क्वेश्चन और answer को बता दें। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है पिछले बार, professional ethics is certain moral and ethical. और आप लोग इसी क्वेश्चन को नीचे हिंदी में भी देख सकते हैं। तो हिंदी में क्वेश्चन पूछा गया है, पेशा आचार शास्त्र एक प्रकार का सदाचारी एवं नैतिक है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नॉन ऑफ द एबव, यानी इनमें से कोई नहीं। यानी जो क्वेश्चन 1 है इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है जो आप लोग के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस क्वेश्चन को एक बार गैप दे करके पूछा ही जाता है। तो देखिए क्वेश्चन है, the first systematic theory of organisation is also known as. तो देखिए इसका हम डायरेक्ट आंसर ही बता देते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साइंटिफिक management थ्योरी। अगला क्वेश्चन है, यानी क्वेश्चन नंबर तीसरा, full secrecy can be maintained in. तो देखिए इनका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सोल प्रोप्राइटरशिप हो जाएगा। और आप लोग इस क्वेश्चन को नीचे हिंदी में भी देख सकते हैं। क्या क्वेश्चन है, पूर्ण गोपनीयता रखी जा सकती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एकाकी स्वामित्व में। अगला क्वेश्चन है, in which category marketing manage-, manager comes. तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मिडिल लेवल management. अगला क्वेश्चन है, और यह क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए भी, भी आई है। अब की बार यह क्वेश्चन 100% गारंटी के साथ आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। क्वेश्चन है, who has defined function of management as post carb. यानी आप लोग इस क्वेश्चन को हिंदी में देखिए, प्रबंध के कार्य को किसने पोस्ट कार्ब के रूप में व्यक्त किया था? तो उनका नाम था लूथर गुलिक, यानी ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, negative motivations are those motivations which are based on. तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फियर, यानी ऑप्शन बी।
इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन का भी जरूर प्रेस कर दें और इस वीडियो को अपने ग्रुप में जरूर शेयर करें। अगला क्वेश्चन है, precise letter and reward are the example of. इसका फर्स्ट ऑप्शन है निगेटिव मोटिवेशन, ऑप्शन बी है पॉजिटिव मोटिवेशन, ऑप्शन सी है बोथ और ऑप्शन डी है नॉन ऑफ द अबव। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी पॉजिटिव मोटिवेशन। अगला क्वेश्चन है, autocratic leadership is also known as. तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डायरेक्टिव लीडरशिप। अगला क्वेश्चन है, the liability of share holder in joint stock company in. तो देखिए इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा लिमिटेड, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the industrial bank of India यानी IDBI was made an autonomous body in. तो देखिए यह क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए वीवीआई है और अब की बार आपके सेमेस्टर एग्जाम में पूछा जाने की संभावना मैक्सिमम है। तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा अप्रैल 1964। अगला क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए वीवीआई है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट इज। तो देखिए जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है एक प्रकार का ऑपरेटिंग डॉक्यूमेंट है, यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the real owner of joint stock company is, यानी आप लोग इस क्वेश्चन को नीचे हिंदी में देखिए, संयुक्त पूंजी कंपनी का वास्तविक मालिक कौन होता है? तो इसका कौन मालिक होता है? शेयर होल्डर, यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Indian factories act 1948 come into force on. तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1 अप्रैल 1949। अगला क्वेश्चन है, a project is not considered with. तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्रिएटिविटी, यानी इसका हिंदी में आप लोग देख सकते हैं एक परियोजना संबंधित नहीं होती है, तो किससे नहीं होती है? सृजनशीलता से। अगला क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं उद्यमी को यह भी कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए यानी साहसी कहा जाता है, यानी जो एक उद्यमी होता है उनको साहसी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, in an organisation authority flows from, तो कैसे फ्लोज होता है? टॉप टू बॉटम। अगला क्वेश्चन है, which characteristics is related to leadership, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव, यानी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, small industry development bank of India was set up in the year, तो देखिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा 1990। अगला क्वेश्चन है, in which form of business organisation the characteristics of perpetual succession is found, यानी आप लोग इस क्वेश्चन को नीचे हिंदी में देख सकते हैं, व्यवसायिक संगठन के किस रूप में सतत अस्तित्व की विशेषता पाई जाती है? तो किसमें? इन ज्वाइंट स्टॉक कंपनी में, यानी संयुक्त पूंजी कंपनी में विशेषता पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, in commercial language one who takes loan is called, यानी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डेबिटोर। अगर आप लोग इसका और भी क्वेश्चन लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम से ले सकते हैं, और टेलीग्राम लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया गया है।